नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। यूपी policeconstable के जीके जीएस की एक बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज। इसमें हम जीके जीएस के उन क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए या फिर पूछे जाने की संभावना है। ये सीरीज आप सबके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। अगर आप यूपी policeconstable के अलावा SSC GD, RO, ARO, UP PET, लेखपाल, बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपके एग्जाम में जीके जीएस से क्वेश्चन आते तो क्लास आप सबके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशनल कोट के साथ। कह दो अपने माँ बाप से उनके पसीने की हर एक बूंद को मोती सा चमकाएँगे, माँ तू सपने बड़े देख पूरा करके हम दिखलाएँगे। आपके माँ बाप आपके सपने के लिए, आपके सपनों के लिए बहुत संघर्ष कर रहे हैं, तो बस ये टाइम है ना, थोड़ा सा संघर्ष आप कर लीजिए। जो पार्टी कर रहे हैं ना उन्हें पार्टी करने दीजिए, बस आप ncert चला लीजिए, अपनी जीके को पढ़ लीजिए। तो चलिए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने इससे पहले की क्लासेस को चैनल में नहीं देखा तो चैनल की प्लेलिस्ट बनी हुई वहाँ से देख लीजिएगा। अगर आप चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा। अभी आप सबको पता है कि सत्रहवीं लोकसभा को हमने क्या कर दिया, भंग कर दिया है। सत्रहवीं लोकसभा को भंग करके अठारहवीं लोकसभा का गठन किया गया है। अठारहवीं लोकसभा का शपथ कब हुआ था और अठारहवीं लोकसभा में सात देशों के प्रमुखों ने भाग लिया था। कौन-कौन ने भाग लिया था ये हम इससे पहले की क्लास में डिस्कस कर चुके हैं। लोकसभा का उल्लेख हमारे संविधान के आर्टिकल 81 में। हमारे यहाँ पर नरेंद्र मोदी जी लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बने। अच्छा, इसके अलावा कोई है जो लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बना था? हाँ जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, वो भी लगातार तीन बार प्रधानमंत्री बन चुके हैं। हमारे यहाँ पे क्या होता है, जो प्रमुख पदाधिकारी होते हैं उनका एक वरीयता क्रम होता है। तो प्रधानमंत्री का वरीयता क्रम में कौन सा स्थान होता है? तो प्रधानमंत्री का वरीयता क्रम में तीसरा स्थान होता है। ये हम इससे पहले की क्लास में डिस्कस कर चुके, ठीक है। अब प्रधानमंत्री का उल्लेख कहाँ पे है? अनुच्छेद 74 में मंत्रिपरिषद का उल्लेख है। मंत्रिपरिषद का प्रमुख कौन होता है? प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री को शपथ कौन दिलाता है? प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं। भारत की राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू जी भारत की राष्ट्रपति हैं। ये भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति और पहली आदिवासी राष्ट्रपति हैं। ये सारी चीजें तो हम डिस्कस कर चुके थे ना, अब आगे देख लेते हैं। भाई हमारे संविधान में कैबिनेट शब्द को, जैसे कई बार देखते हैं ना कि अभी इस बार क्या हुआ है, तीस कैबिनेट मंत्री बनाए गए। पूरे कितने मंत्री बनाए गए? अठारहवीं लोकसभा में बहत्तर मंत्री बनाए गए हैं, जिसमें से तीस आपके क्या है, कैबिनेट मंत्री। तो क्या कैबिनेट शब्द का उल्लेख हमारे मूल संविधान में था? नहीं, जो हमारा मूल संविधान बना था उसमें कैबिनेट शब्द का उल्लेख नहीं था। उसके बाद हमने चवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर, चवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा कैबिनेट शब्द को जोड़ा, जिसमें कहा गया था कि आपातकाल, राष्ट्रीय आपातकाल लागू करने के लिए कैबिनेट की लिखित अनुमति की आवश्यक है।
हमारे यहाँ पे तीन प्रकार के आपातकाल लगते हैं। कौन कौन सा? अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल का उल्लेख किया गया है। तीन सौ छप्पन में राज्य आपातकाल का या जिसे हम राष्ट्रपति शासन कहते हैं। तीन सौ साठ में किसका उल्लेख किया गया? तीन सौ साठ में वित्तीय आपातकाल का उल्लेख किया गया है। भारत में राष्ट्रीय आपातकाल कितने बार लग चुका है? भारत में राष्ट्रीय आपातकाल तीन बार लग चुका है। वित्तीय आपातकाल अभी तक भारत में नहीं लगा है। राष्ट्रपति शासन अलग अलग टाइम पे लग चुका है। अच्छा, राष्ट्रपति शासन सर्वाधिक कहाँ पे लगा और सर्वाधिक समय तक कहाँ पे लगा है? इन क्वेश्चन के आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। तो देखो, हमारे यहाँ पे क्या होता है कि राष्ट्रीय आपातकाल को लागू करने का आधार क्या होता है? भाई युद्ध हो गया, अगर आपके यहाँ पे किसी दूसरे देश ने आक्रमण कर दिया, युद्ध हो गया, तो आप राष्ट्रीय आपातकाल लगा सकते हो। हमारे मूल संविधान में कहा गया था कि आंतरिक अशांति के आधार पर भी राष्ट्रीय आपातकाल लगा सकते हो, लेकिन फिर हमने क्या किया, चवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर, इसमें आंतरिक अशांति के आधार पर हमने लिखा सशस्त्र विद्रोह। और यहाँ पे एक और बात लिखी थी कि भाई अगर आपको आपातकाल लगाना है तो आपको कैबिनेट की लिखित अनुमति आवश्यक है। पहले ऐसा नहीं था। तो एक बार क्या हुआ था, आंतरिक अशांति के आधार पर हमारी प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने आपातकाल लगाया था। उसके बाद क्या होता है, चवालीसवां संविधान संशोधन करते हैं। पॉइंट को समझिएगा, चवालीसवें संविधान संशोधन में कहा गया कि भाई एक तो आप आंतरिक अशांति के आधार पर आपातकाल नहीं लगाओगे, कैसे लगाओगे? सशस्त्र विद्रोह के आधार पर। दूसरी बात, आपातकाल लागू करने के लिए आपको कैबिनेट की लिखित अनुमति आवश्यक है। कैबिनेट लिखित रूप से कहे कि हाँ देश के हालात ऐसे हैं कि हमें आपातकाल लगाने की जरूरत है। अच्छा, आपातकाल के जो प्रावधान होते हैं हमने कहाँ से लिए हैं? आपात के प्रावधान हमने लिए जर्मनी से। इसके साथ साथ क्या होता है कि आपातकाल में हमारे मौलिक अधिकारों को हनन, मौलिक अधिकार को अल्पीकरण कर सकते हैं क्या? हाँ जी, आपातकाल के समय अपने मौलिक अधिकारों को लिमिटाइज कर सकते हैं, अल्पीकरण कर सकते हैं, लेकिन अनुच्छेद 19 और अनुच्छेद 21 आपातकाल में भी निलंबित नहीं होगा। आपातकाल से जुड़े कुछ आर्टिकल को देख लेते हैं। अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल का उल्लेख है कि भाई आपात की उद्घोषणा, आपातकाल लागू करने के लिए आपको कैबिनेट की लिखित अनुमति की आवश्यक है। तीन सौ तिरपन में कहा कि आपात की उद्घोषणा के प्रभाव क्या होंगे? भाई आपने आपातकाल की घोषणा कर दी तो प्रभाव क्या होते हैं? आपके मूल अधिकार क्या हो जाते हैं? निलंबित हो जाते हैं। सिर्फ अनुच्छेद 19 और अनुच्छेद 21 बना रहता है, इसके अलावा सारे मूल अधिकार आपके निलंबित हो जाते हैं। अनुच्छेद 21 में किसका उल्लेख है? प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद तीन सौ चौवन, अनुच्छेद तीन सौ चौवन में कहा गया कि भाई आपात की उद्घोषणा अगर हो गई तो राजस्व वितरण में, कि भाई आपात की उद्घोषणा हो गई उस टाइम पे आपको आकस्मिक निधि चाहिए, तो राजस्व का वितरण कैसे करना है, किन चीज़ों पर पैसा देना है, किन को नहीं देना, या और सारी चीज़ों पर भी थे। अब मान लीजिए युद्ध चल रहा है, अब युद्ध के कारण आपने राष्ट्रीय आपातकाल लगा दिया, तो उस टाइम पे मोस्टली पैसा किसको देना होगा? सेना को देना होगा। तो इस तरीके से राजस्व को वितरण कैसे होगा, इन चीज़ों का प्रावधान हमारे अनुच्छेद तीन सौ चौवन में किया गया। अनुच्छेद तीन सौ पचपन बाह्य आक्रमण और आंतरिक अशांति से राज्य की सुरक्षा करना संघ का कर्तव्य होगा। अब क्या हो गया, आंतरिक अशांति के आधार पर सशस्त्र विद्रोह शब्द आ गया है। सशस्त्र विद्रोह शब्द को हमने कब जोड़ा था? चवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा, कि भाई आपके देश ने आक्रमण कर दिया दूसरे देश में, तो राज्य आपके संघ का, भारत का कर्तव्य होगा कि भाई रक्षा करनी है अपने देश की, अपने नागरिकों की रक्षा की व्यवस्था करनी है, उनके लिए कैसे व्यवस्था करनी है, कैसे सब चीज़ें करनी है, ये सब किसका कर्तव्य होगा? हमारे यहाँ पे संघ, और भारत क्या है? राज्यों का संघ है। भारत कैसे राज्यों का संघ है? हमारे अनुच्छेद एक में कहा गया है भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा। कैसा संघ होगा? विनाशी राज्यों का अविनाशी संघ। मतलब क्या होता है भाई, हमारे यहाँ पे हम राज्य का विनाश कर सकते हैं लेकिन भारत का विनाश नहीं हो सकता। भारत कैसे? अविनाशी है। कल हम उत्तर प्रदेश से हमने क्या कर दिया? उत्तराखंड को अलग कर दिया, भाई हमने उत्तर प्रदेश का विनाश कर दिया। बिहार से हमने क्या कर दिया? झारखंड को अलग कर दिया। मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ को अलग कर दिया। आपने आंध्र प्रदेश से तेलंगाना को अलग कर दिया। जम्मू कश्मीर से जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो यूटी बना दिए। क्यों? क्योंकि हमने जो भी रियासतें थी उनका विलय कराया है, किसी के साथ समझौता नहीं किया। तो हमारे यहाँ पे जो भी राज्य कैसे हैं? विनाशी राज्य हैं। राज्यों का हम विनाश कर सकते हैं, विघटन कर सकते हैं, लेकिन भारत में कुछ नहीं होगा। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में कहा क्या गया? अगर किसी राज्य में संवैधानिक तंत्र विफल हो गया तो भी आप क्या कर सकते हो? राष्ट्रपति शासन लगा सकते हो। इसे हम क्या बोलते हैं? राज्य आपातकाल के नाम से भी जानते हैं। तीन सौ सत्तावन में कहा गया है कि अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अधीन उद्घोषणा के अधीन विधायी शक्तियों को प्रयोग, भाई राष्ट्र आपातकाल की घोषणा हो गई तो आप विधायी शक्तियों को कैसे प्रयोग करोगे? अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन में कहा गया है कि आपातकाल के दौरान अनुच्छेद उन्नीस के उपबंधों का निलंबन। आपात के दौरान हम अनुच्छेद उन्नीस और इक्कीस निलंबित नहीं होते, लेकिन उन्नीस के कुछ उपबंध होते हैं, जैसे वाक और अभिव्यक्ति स्वतंत्रता है, इसके साथ साथ आपकी संघ बनाने की स्वतंत्रता है, आपकी और विभिन्न प्रकार की स्वतंत्रता है। तो भाई आपको संघ बनाने की स्वतंत्रता को निलंबित कर देंगे कि भाई ऐसा है अभी आपको ग्रुपिंग में नहीं रहना। जैसे धारा एक सौ चौवालीस लग जाती है कि बहुत सारे लोग ग्रुप बना के नहीं रख सकते, तो अनुच्छेद उन्नीस का निलंबन नहीं होगा, लेकिन अनुच्छेद उन्नीस के उपबंधों का निलंबन हो जाएगा। समझ में आया? कोई दिक्कत कंफ्यूजन हो कमेंट सेक्शन द्वारा पूछ सकते हैं। देखो रिवीजन की एक यही तरीका होता है कि आपको कम टाइम में ज़्यादा चीज़ों का रिवीजन करना है, क्योंकि अगर आपको एग्जाम में सेलेक्ट होना है तो आपको अपनी तैयारी वैसे ही करनी होगी जो सेलेक्ट बच्चे होते हैं। फॉर्म तो दस लाख, बीस लाख, पचास लाख फॉर्म भरते हैं, लेकिन वैकेंसी कितनी होती है? बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार। तो पचास हज़ार बच्चों के मेहनत करने का तरीका अलग होगा। अब आपको डिसाइड करना है आपको किस लिस्ट में आना है।
वो दस लाख वाले बच्चों की लिस्ट में आना है कि उन पचास हज़ार बच्चों की लिस्ट में आना है जिनके नाम पे सिलेक्शन होगा। तो आपको मेहनत भी अलग तरीके से करनी होगी। अगर आप अपने पढ़ाई के तरीके में चेंज नहीं कर रहे हो, वही पुराने तरीके से पढ़ाई कर रहे हो, वही आप हिस्ट्री लेके बैठ रहे हो, पॉलिटी लेके बैठ रहे हो, मॉक टेस्ट नहीं लगा रहे, चीज़ों को रिवीजन नहीं कर रहे, तो आपका रिजल्ट भी चेंज नहीं होगा। मेहनत करनी होगी। इसकी pdf आपको telegram channel पे मिल जाएगी, जिसकी link मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। नेक्स्ट देखते हैं, आर्टिकल 359 में कहा गया कि आपातकाल के दौरान भाग तीन के प्रत्येक अधिकारों को निलंबन। अब भाग तीन में किसका उल्लेख है? भाग तीन में मूल अधिकार का, फंडामेंटल राइट का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद 12 से लेकर 35 में क्या किया गया? मूल अधिकार का उल्लेख। तो राष्ट्रीय आपातकाल लागू होने पर हमारे मूल अधिकार क्या हो जाते हैं? निलंबित हो जाते हैं। तो भाई अनुच्छेद तीन सौ उनसठ में उल्लेख है कि आपातकाल के दौरान मूल अधिकार का निलंबन। अब देखो, जो आपने नॉर्मल आर्टिकल पढ़े होंगे वो ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछता। आप क्वेश्चन पूछता है थ्री फिफ्टी नाइन आर्टिकल से। अब आप एग्जाम को देखोगे कहीं भी तीन सौ बावन से, तीन सौ छप्पन से, तीन सौ साठ से क्वेश्चन नहीं पूछता, क्योंकि वो रटे हैं। कहते हैं आपातकाल के दौरान मूल अधिकारों को निलंबन करना है, किस अनुच्छेद में उल्लेख है? आर्टिकल 359 में। 359 का को हमने निश्चित कर दिया था। 360 में क्या उल्लेख है? वित्तीय आपातकाल के बारे में उल्लेख है। भारत में अभी कभी भी वित्तीय आपातकाल नहीं लगा। 1990 के दौरान क्या हुआ था? बहुत ज़्यादा स्थितियां खराब हुई थी, लेकिन उसी टाइम पे हमारे जो इस टाइम पे जो उस टाइम पे वित्त मंत्री थे आपके डॉक्टर मनमोहन सिंह, इन्होंने भारत की अर्थव्यवस्था को सुधारने का बहुत बड़ा योगदान था। इन्होंने उस टाइम पे एलपीजी का कॉन्सेप्ट लेके आए, उदारीकरण, निजीकरण, ग्लोबलीकरण का कॉन्सेप्ट लेके आए थे, जिससे हमने भारत की अर्थव्यवस्था को सुधारा था। तो आपातकाल से जुड़े महत्वपूर्ण अनुच्छेद को हमने डिस्कस किया। आगे देख लेते हैं, भारत में आपातकाल कितने प्रकार का लगता है? भारत में हमारे तीन प्रकार का आपातकाल लगता है। अनुच्छेद तीन सौ बावन में कहा गया है राष्ट्रीय आपातकाल, तीन सौ छप्पन में कहा गया है राज्य आपातकाल या जिसे हम राष्ट्र राज्य आपातकाल या जिसे हम राष्ट्रपति शासन के नाम से भी जानते हैं, तीन सौ साठ में वित्तीय आपातकाल। राष्ट्रीय आपातकाल भारत में कितने बार लग चुका है? राष्ट्रीय आपातकाल भारत में तीन बार लग चुका है। वित्तीय आपातकाल अभी तक भारत में एक भी बार नहीं लगा। अच्छा, सत्रह अवसान और सत्रह का अधिकार किसके पास होता है? राष्ट्रपति के पास। देखो आप सबको पता है कि अभी अठारहवीं लोकसभा का चुनाव हुआ है। अब अठारहवीं लोकसभा का चुनाव हुआ है तो पॉलिटिक्स से क्वेश्चन इस बार के एग्जाम में, पुलिस के एग्जाम में तो हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। लोकसभा से क्वेश्चन पूछेंगे अठारहवीं लोकसभा से। भाई लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिएगा। लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? तीनों क्वेश्चन के आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए, क्योंकि अब तक की सीरीज में हमने चार से पाँच बार इसको रिपीट किया है। इसमें मैं क्या करती हूँ, बहुत सारे पॉइंट को रिवाइज करती रहती हूँ, बार बार उसको रिवीजन कराती रहती हूँ ताकि चीज़ें याद हो जाएँ। देखो नोट्स बनाइएगा, नोट्स ना बनाइएगा तो pdf मैं आपको telegram channel पे दे दूँगी, वहाँ से पढ़िएगा।
आप कुछ भी काम करो, वीडियो को स्टार्ट कर लो, सुनते रहो। जब आप मल्टीपल टाइम सुनोगे तो चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। इसी तरीके से मैं एक आप लोगों को कल कमेंट आया था किसी का कि अनुच्छेद का एक वीडियो बना दीजिए, तो मैं important अनुच्छेद का वीडियो कल बना के एक दो दिन में दे दूंगी। इसके अलावा अगर किसी टॉपिक में आपको दिक्कत हो रही, कोई ऐसा टॉपिक लग रहा है किसी भी सब्जेक्ट का कि इस टॉपिक को आप सरल मेथड से समझा दिए, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि करंट अफेयर के टॉपिक समझा दीजिए या इसका ये टॉपिक समझा दीजिए, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। देखो हमारे यहाँ पे क्या होता है, सत्र अवसान, जब सत्र अवसान, सत्र को समाप्त करना और सत्र को स्टार्ट करने का अधिकार किसके पास होता है? राष्ट्रपति के पास। लेकिन एक पॉइंट यहाँ समझिएगा, सत्र स्थगन, अगर आपको सत्र का स्थगन करना है कुछ समय के लिए तो सत्र स्थगन का अधिकार आपके लोकसभा अध्यक्ष के पास होता है। अभी इस टाइम पे क्या लोकसभा अध्यक्ष कौन है, कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिएगा। अठारहवीं लोकसभा के अभी क्या हुए, प्रोटेम अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। प्रोटेम का मतलब होता है कुछ समय के लिए। इस बार की अठारहवीं लोकसभा के लिए लोकसभा अध्यक्ष का शायद चुनाव होगा। अभी तक क्या होता था कि लोकसभा अध्यक्ष को हम सर्वसम्मति से चुन लेते थे, लेकिन इस बार विपक्ष ने भी अच्छी सीटें जीती तो हो सकता है लोकसभा अध्यक्ष को चुनाव होगा। देखो अठारहवीं लोकसभा की कौन सी सीटें, कौन सा गठबंधन था, कितनी सीटें, किसने कितनी सीटें, ये सारी चीज़ें हम अलग से वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। सफलता सीरीज में वीडियो पड़ा है, उसको जरूर देख लीजिएगा। अठारहवीं लोकसभा सीटों में कितनी सीटों पर चुनाव हुआ था? तो पाँच सौ तैंतालीस सीटों पर निर्वाचन हुआ, जबकि मतदान कितनी सीटों पर हुआ? मतदान हुआ है आपके पाँच सौ बयालीस सीटों पर, क्योंकि सूरत सीट से मुकेश दलाल क्या हुए थे, निर्विरोध जीते थे। तो अठारहवीं लोकसभा सीट से निर्विरोध कौन जीता था? मुकेश दलाल जी, जो कि कहाँ से, सूरत सीट से। अच्छा बताओ सूरत कौन सी नदी के तट पर स्थित है? सूरत आपका ताप्ती नदी के तट पर स्थित है। अभी सूरत में डायमंड बोर्स का कारखाना खोला गया। डायमंड बोर्स क्या है? ये आपके हीरे का सबसे बड़ा कारखाना है, विश्व का सबसे बड़ा हीरे का कारखाना हमने कहाँ पे खोला? डायमंड बोर्स सूरत में खोला है। अच्छा हीरे के जो क्वेश्चन आया तो एक बात बताइए, हीरा चमकता क्यों है? प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना के कारण हीरा चमकता है। हीरा किसका अपर रूप है? कार्बन का अपर रूप। कैसा होता है? तो क्रिस्टली होता है। हीरा आपका सबसे कठोरतम पदार्थ है। प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण हीरा चमकता है। अच्छा प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कौन काम करता है? ऑप्टिकल फाइबर, प्रकाशीय तंतु, ये प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर काम करते हैं। समझ में आ गया? आगे देख लेते हैं। भारत के प्रधानमंत्री से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को समझ लेते हैं कि भाई 2024 में भारत के प्रधानमंत्री कौन बने? तो 2024 में आपके प्रधानमंत्री बने नरेंद्र मोदी जी। नरेंद्र मोदी जी लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बने। लगातार तीसरी बार कोई और प्रधानमंत्री बना था? हाँ जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू। कब से कब तक बने थे? उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन बने। इसके बाद पुनः उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ बासठ बने, उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ चौंसठ तक ये लगातार आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री थे। इसके बाद कौन बने? इसके बाद आपके बने थे गुलजारी लाल नंदा जी। गुलजारी लाल नंदा कब से बने थे? उन्नीस से लेकर उन्नीस में इनको इस्तीफा देना पड़ा था। इसके बाद उन्नीस से छियासठ दो वर्ष के लिए लाल बहादुर शास्त्री प्रधानमंत्री बने थे। इसके बाद कौन बना था? उन्नीस में बने थे। उन्नीस में फिर क्या हुआ था? आपके प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी आ गई थी। उन्नीस से सतहत्तर तक। उन्नीस सौ से सतहत्तर तक आपके प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी रहती हैं। मोरारजी देसाई कब तक रहते हैं? मोरारजी देसाई उन्नीस सौ सतहत्तर से सेवेंटी नाइन तक रहते हैं। चरण सिंह कब रहते हैं? सेवेंटी नाइन से एट्टी तक। इंदिरा गांधी जी पुनः आती हैं उन्नीस सौ अस्सी से लेकर चौरासी तक। राजीव गांधी कब तक रहते हैं? चौरासी से लेकर एट्टी नाइन तक। और इसके बाद आपके विश्वनाथ प्रताप सिंह कब रहते हैं? एट्टी नाइन से नाइन्टी तक। चंद्रशेखर कब रहते हैं? नाइन्टी से नाइन्टी वन तक। ये कौन रहते हैं? चंद्रशेखर जी आपके प्रधानमंत्री रहते हैं। आपको सारे के टाइम पीरियड नहीं याद करने, लेकिन आपको पंडित जवाहरलाल नेहरू का टाइम पीरियड याद होना चाहिए। इसके बाद आपके पीएम नरसिम्हन राव आते हैं। नरसिम्हन राव पता होना चाहिए, क्योंकि नरसिम्हन राव के टाइम पर ही हम एलपीजी का कॉन्सेप्ट लाए थे। जब ये पीएम नरसिम्हन राव प्रधानमंत्री थे तो उस टाइम पे वित्त मंत्री कौन थे? उस टाइम पे वित्त मंत्री थे डॉक्टर मनमोहन सिंह। नरसिम्हन राव कब से बने थे? 1991 से 96 तक। अटल बिहारी वाजपेयी कब तक रहते? 1996 में रहते और 96 में इनको इस्तीफा देना पड़ा था। इसके बाद पुनः 96 से 1997 तक अटल बिहारी वाजपेयी रहे थे। इसके बाद एच डी देवगौड़ा आते हैं उन्नीस सौ नाइनटीन नाइन्टी सेवन से नाइनटीन एट तक एक वर्ष के लिए रहते हैं। फिर इंद्र कुमार गुजराल आते हैं। इसके बाद आपके मनमोहन सिंह आते हैं। मनमोहन सिंह 2004 से 2009 तक रहते हैं। आपके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कब तक रहते हैं? 2014 से 2019 तक। पहले 2014 से 19 तक, अब 2019 से 24 तक, अब 2024 में पुनः प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बन चुके हैं। तो दो पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। एक तो आपको जवाहरलाल नेहरू जी का कार्यकाल याद रखना है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का कार्यकाल याद रखना है। इसके साथ साथ आपको अटल बिहारी वाजपेयी का कार्यकाल याद होना चाहिए, क्योंकि आप सबको पता है कि इस बार क्या हुआ है, एनडीए गठबंधन की सरकार बनी है। इस बार किसी भी पार्टी को बहुमत की सीटें नहीं मिली थी, तो इस बार जो सरकार बनी गठबंधन की बनी है। एनडीए गठबंधन की सबसे बड़ी पार्टी कौन सी? भारतीय जनता पार्टी। तो बीजेपी पार्टी से ही कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी। तो आपको अटल बिहारी वाजपेयी का कार्यकाल पता होना चाहिए। इसके साथ साथ आपको पीएम नरसिम्हन राव का कार्यकाल पता होना चाहिए, क्योंकि इनके टाइम पे क्या हुआ था, भारत की अर्थव्यवस्था बहुत खराब हो गई थी। डॉक्टर मनमोहन सिंह का एक बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान था भारत की अर्थव्यवस्था को बूस्ट करने में। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो आज की क्लास में हमने इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस किया, बाकी की चीज़ें हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। वीडियो कैसा लगा इसका फीडबैक दीजिएगा। कोई ऐसा टॉपिक हो जो आपको नहीं समझ में आ रहा हो कमेंट सेक्शन द्वारा पूछ सकते हैं, मैं उस पर वीडियो बना दूंगी। pdf आपको telegram channel पे मिल जाएगी, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। चैनल को subscribe करिए, दूसरे फ्रेंड के साथ share करिए। मिलते हैं कल की क्लास में।